नमस्कार साथियों, एक मित्र ने पूछा है कि सर न्यायाधीश सफ़ेद बालों वाली टोपी क्यों पहनते रहे और क्या अभी भी कुछ देशों में न्यायाधीशों के ड्रेस कोड का पार्ट है वो सफ़ेद बालों वाली टोपी जो आप अभी बाजू में स्लाइड में देख रहे हैं, जो आपके सामने दिखाई पड़ रहा है। तो इस बारे में आज हम बात करने वाले हैं। एक लेक्चर मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं इस चैनल पर कि एडवोकेट्स काला कोट क्यों पहनते हैं। उस लेक्चर को भी ज़रूर देख जाइए तो आपको एडवोकेट ड्रेस कोड के बारे में पता चलेगा कि एडवोकेट होने के नाते पुरुष क्या पहन सकते हैं, महिलाएं क्या पहन सकती हैं और काला कोट पैंट के अलावा भी क्या कुछ और ड्रेस पहनना अलाउड है। आज हम बात कर रहे हैं न्यायाधीशों के ड्रेस कोड के बारे में, जिसमें स्पेशली मैं आपको उस सफ़ेद बालों वाली टोपी विग के बारे में बताने वाला हूं। एक्चुअली उस सफ़ेद बालों वाली टोपी को पेरुक के नाम से जाना जाता है और पेरुक जो है वो लंबे समय तक दुनिया भर में न्यायाधीशों की पहचान बना रहा है। इसके पीछे कई तर्क और मजेदार कहानियां भी हैं। तर्क यह मिलता है कि पेरुक न्यायाधीशों की यूनिफॉर्म का हिस्सा रहा है और यूनिफॉर्म हमेशा व्यक्तिगत पहचान और न्यूनतम सामूहिक पहचान को ही प्रकट करती रही है। यूनिफॉर्म में होने के कारण उन्हें हमेशा याद रहता था कि वह एक व्यक्ति नहीं बल्कि न्यायाधीश है और जिस प्रकार वर्दी पहनने पर सैनिक का उत्साह बढ़ता है, उसी प्रकार पेरुक पहनते ही न्यायाधीश की प्रतिबद्धता बढ़ जाती थी, ऐसा कहा जाता है। साथ ही वो जो सुनहरे बाल हैं, सफ़ेद रंग के जो बाल हैं, वो एक खास समुदाय का भी परिचायक माने जाते हैं। जो इंग्लैंड में रहने वाले लोग हैं उनके बालों का रंग वैसा होता है, तो न्यायाधीश एक खास वर्ग को बिलोंग करते हैं, ये भी उससे पता चलता था। कहा जाता है कि सत्रहवीं शताब्दी तक न्यायाधीश छोटे बाल और दाढ़ी रखते थे और चार्ल्स सेकंड जो हैं उनको जाता है श्रेय पेरुक को, यानी वो सफेद बालों वाले विग को न्यायाधीशों की पोशाक का हिस्सा बनाने का। पढ़ने के लिए मिलता है कि किंग चार्ल्स सेकंड को सिफिलिस नाम की एक बीमारी हो गई थी, जिसके कारण वो गंजे हो गए थे और इसीलिए उन्होंने अपने लिए एक विशेष प्रकार की विग बनवाई। यह सामान्य बालों वाली विग से अलग थी क्योंकि इसे किंग चार्ल्स द्वारा पहना गया, इसलिए दुनिया भर में इसकी प्रसिद्धि हो गई और सभी न्यायाधीश जो है उसका अनुकरण करने लगे और उसे पहनने लगे। बाद में इसे पेरुक नाम दे दिया गया और न्यायाधीश के यूनिफॉर्म में शामिल कर लिया गया। भारत में 1961 में जब एडवोकेट एक्ट बना तब पेरुक पहनने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया था। आपको ये जानना चाहिए। मतलब 1961 से पहले भारत में भी न्यायाधीशों की परंपरा में पेरुक पहनने की परंपरा थी और जो अंग्रेज न्यायाधीश होते थे वो तो पेरुक पहनते ही थे। तो आपको आज ये छोटे से लेक्चर में समझ में आया होगा कि पेरुक क्या है, इसकी शुरुआत कहाँ हुई और आज भी जो है दुनिया भर के कई न्यायाधीश कई कोर्ट में पेरुक पहनने की परंपरा को जारी रखे हुए हैं। मूलतः ये जो है अब समाप्ति की ओर है। ये न्यायाधीश के ड्रेस कोड का हिस्सा बहुत देशों में नहीं रह गया है, भारत में तो है ही नहीं। तो उम्मीद करता हूं मित्रों इस छोटे से लेक्चर में आपको एक बढ़िया जानकारी मिली हुई होगी। ऐसे ही और जानकारियां आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछें। हमारे विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में जुड़कर हमें क्वेश्चन पूछते रहें और मेरी कोशिश ये होगी कि मैं ऐसी जानकारियां आप तक लाता रहूंगा। जुड़े रहिए आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से। नमस्कार।